ओके, हेलो चैर्टर्स, माइनेम इस रूइत और यूर वाचिंग रसल चैर्टर। और इस पूरे टाइम में, जॉन सिन ने काफी ज़्यादा टाइम डिया है, एसा बिल्कूल भी नहीं उन्हें ने किया, कि वह थोड़े से टाइम के लिए और बड़ा ब्रेक लेकर, डिवल वी इसे गायब हो गया है, उन्हेंने हमेज़े सही, अगर किसी भी रैसलर से रैवल जान सिना के फैंस को भी होने वाला है, क्योंकि आप में डेवल डेवले में जॉन सिना फुल टाइम रैसलर के रूप में देखने को नहीं मिलेंगे, तो जैसे कि हम पहले दर रॉक को देखते थे, वह रैगुलर डेवले में फाइट्स करते थे, लेकिन अब उनका कोई फ् मूवी तो जैसे कि हम जानते हैं, जॉन सिना की काफी सारी मूवी जाने वाले हैं, इसके लाव अपने फ्यूचर प्रोजेक्स पर भी उने काम करना है, तो इसके लिए वो डेवले में फिलाल ब्रेक ले रहे हैं, और हो सकता है ये ब्रेक 6 महीने, 1-2 साल या इससे भी ज्य जैसा ही है, अगर जॉन सिना में 1-2 साल या इससे जादा नहीं दिखते हैं, तो वह हम फैंस के लिए रिटायर के जैसा ही होगा, लेकिन ये खुशी की बात है कि जॉन सिना रिटायर नहीं हुए, क्योंकि अभी उनकी सिर्फ 40 उम्रह और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि वह अब रैसल नहीं कर सकते हैं, अज भी उतने स्टैमिना है, जैसे कि हमने उनके डेब्यू में देखा था, और बात करें अगर हम खुश जॉन सिना भी नहीं चाहते हैं, वह काफी टाइम से WWE से काम कर चुकिया, और ने काफी लगाव हो गया WWE से, लेकिन वह भी जानते हैं, क फिलाल वो कुछ टाइम हॉलिवड में काम करेंगा और हो सकता है, कुछ साल के बाद हमें फिर से जान सिना WWE के रिंग में दिखाए दें, लेकिन अभी ही तो यह बात बिल्कुछ फिक्स है, कि जान सिना का जो डिल तोड़ने वाली बात है, क्योंकि हमने हमेशे शहीं WWE के र इसके लावर कॉने टू बताना है कि क्या आप जोंसेने को कितना मिस्स करने वाले हैं, और आप चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आकन को भी प्रेस कर दीजे ताकि आपको ऐसी WWE के अपडेट्स मिलती रहें, जो बाते आप जैनना चाहते हैं, so see you guys in my next video.